नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sahitya Jyoti में। आज की इस वीडियो में हम लोग विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक जी द्वारा रचित प्रसिद्ध रचना आदर्श विद्यार्थी के भाग दो, यानी इस वीडियो में हम लोग इस पाठ से संबंधित जो बोधमूलक प्रश्न है, व्याख्यामूलक प्रश्न है एवं भाषा बोध यानी व्याकरण संबंधी प्रश्न है उसे देखेंगे। इसी पाठ से संबंधित मैंने एक और वीडियो बनाई है जो कि इसका भाग वन है और उस भाग में हम लोगों ने इस पाठ के सारांश, उसके बहुविकल्पी प्रश्न एवं लघुत्तरीय प्रश्न की चर्चा की है। तो यदि आपने वह वीडियो नहीं देखी तो अवश्य देख ले और उसके बाद इस वीडियो को देखे तो आपका यह जो पाठ है वह पूरा हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सर्वप्रथम बोधमूलक प्रश्न। पहला प्रश्न देखते हैं, आइए। तो हमारा पहला प्रश्न है कि लेखक नवयुवक को देखकर क्यों महसूस करता है कि वह साधारण व्यक्ति नहीं है। जैसा कि मैंने पहले वाली वीडियो में बताया था कि जब लेखक मेले में जाता है और वहां पर नवयुवक को खिलौने बेचते हुए देखता है तो उसे देखते ही यह बात पता चल जाती है कि यह जो युवक है, यह जो लड़का है, वह कोई साधारण बालक नहीं है, कोई साधारण व्यक्ति नहीं है। तो ऐसा क्यों महसूस होता है लेखक को? उत्तर देखते हैं। लेखक नवयुवक की आकृति, उसका रूप रंग, बात व्यवहार यानी कि बात करने के तरीके, उसका जो व्यवहार था उसे देखकर समझ गया कि वह किसी अच्छे परिवार का व्यक्ति है। इसके साथ ही उसके बात के तौर तरीके से यह भी भाप गया कि वह पढ़ा लिखा व्यक्ति है। ये बात लेखक समझ जाता है। जैसे ही उस नवयुवक के व्यवहार को देखता है, उसके बातचीत करने के तरीके को देखता है, वह समझ जाता है कि जो युवक है वह कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, बल्कि एक पढ़ा लिखा व्यक्ति है। दूसरे प्रश्न को देखते हैं। नवयुवक ने लेखक को जो राम कहानी सुनाई उसे अपने शब्दों में लिखिए। यानी नवयुवक जो है वो लेखक को अपने बारे में जो कुछ भी बताता है उसे बताना है। आइए देखते हैं। तो नवयुवक क्या बताता है? बताता है कि एक साधारण खाते पीते परिवार से था। जो नवयुवक है वह एक साधारण खाते पीते परिवार से था, लेकिन उसकी मुसीबत तब बढ़ गई जब उसके पिता का देहांत हुआ, यानी उसके पिता की मृत्यु हो जाती है। और उस वक्त ऐसा लगा जैसे कि उसकी पढ़ाई लिखाई बंद हो जाएगी। वह बीए के अंतिम वर्ष में पढ़ाई करता था, यानी लास्ट ईयर में था।
और पढ़ाई छोड़कर अपना भविष्य खराब नहीं करना चाहता था। तो आपको पता है कि बीए की पढ़ाई जो होती है, ग्रेजुएशन की पढ़ाई, वह तीन वर्षों की होती है और अंतिम वर्ष की पढ़ाई पूरी करने पर ही आपकी यह पढ़ाई पूरी मानी जाती है। तो उसने दो वर्ष तो पूरा कर लिया था, अंतिम वर्ष की पढ़ाई चल रही थी। अगर इसे वह पूरा कर ले तब तो ठीक है, और यदि छोड़ दे तो उसके दो वर्ष की जो पूरी मेहनत थी वह बेकार हो जाती। इसीलिए वह पढ़ाई बीच में छोड़कर अपने भविष्य को खराब नहीं करना चाहता था और इसी वजह से उसने खिलौने बेचने का काम आरंभ किया, जबकि उसकी पढ़ाई पूरी नहीं हो, जब तक कि उसकी पढ़ाई पूरी नहीं हो गई। उसके इस लगन से प्रसन्न होकर उसके प्रिंसिपल ने अपने खर्चे पर बीएड की ट्रेनिंग करवाई और उसके बाद सौ रुपए मासिक पर नवयुवक ने एक स्कूल में पढ़ाना आरंभ किया। जब लेखक नवयुवक से स्कूल में मिलता है, विद्यालय में मिलता है, तो वह नवयुवक से पूछता है कि आप यहाँ कैसे, तो उसी वक्त जो है नवयुवक अपनी सारी बात बताता है कि उसके पिता की मृत्यु हो गई और वह पढ़ाई कर रहा था तो बीच में पढ़ाई नहीं छोड़ना चाहता था, इसीलिए उसने खिलौने बेचने का काम आरंभ किया। पढ़ाई में वह अच्छा तो था ही और उसकी मेहनत देखकर उसके प्रिंसिपल ने ही उसे बीएड भी करवाया और सौ रुपये मासिक वेतन पर स्कूल में भी नौकरी मिल गई उसे। ठीक है, आइए आगे के प्रश्न को देखते हैं। आदर्श विद्यार्थी के किन्हीं दो चारित्रिक गुणों का उल्लेख कीजिए, यानी कि उसके चरित्र में जो दो महत्वपूर्ण गुण थे उसे बताइए। तो देखिए, आदर्श विद्यार्थी के दो चारित्रिक गुणों में अध्ययनशीलता, ठीक है, उसमें अध्ययनशीलता थी, पढ़ने के प्रति लगाव था, और दूसरा परिश्रम का भाव, ये उसके दो महत्वपूर्ण गुण थे, ठीक है, का उल्लेख किया जा सकता है। अपने अध्ययनशील चरित्र के कारण ही अपने अपने अध्ययनशील चरित्र के कारण ही उसने विकट परिस्थितियों में भी अपनी पढ़ाई नहीं छोड़ी, क्योंकि उसे पढ़ना पसंद था, इसलिए उसके जीवन में जब इतनी विकट परिस्थिति आती है तब भी वह पढ़ाई नहीं छोड़ता। और अंततः आखिर में बीए बीएड, ठीक है, ये दो अलग-अलग पढ़ाई है, बीए बीएड, ठीक है, की पढ़ाई पूरी की। इसके साथ ही उसने अपने पेशे के रूप में शिक्षा का ही चयन किया, ठीक है। और आदर्श विद्यार्थी की जो दूसरी विशेषता है के रूप में परिश्रमी स्वभाव, उसके अंदर मेहनती स्वभाव था, इस गुण का हमें पता चलता है। इन्हीं गुणों के कारण उसने खिलौने बेचकर अपनी पढ़ाई और जीवन निर्वाह के मार्ग को चुना। इसके साथ ही एक और पढ़ाई, दूसरी और खिलौने बेचने का कार्य उसके इसी गुण का परिचायक है।
अपनी विकट परिस्थिति में भी अपने दो विशेष गुण, एक अध्ययनशीलता अध्ययनशीलता के कारण वह पढ़ाई नहीं छोड़ता है और परिश्रमी स्वभाव के कारण वो क्या करता है, खिलौने बेचने का काम चुन लेता है और इनके मध्य, माध्यम से वह अपनी पढ़ाई पूरी करके एक अच्छी नौकरी प्राप्त करता है, ठीक है। तो ये उसके दो महत्वपूर्ण गुण थे। आइए आगे के प्रश्न को देखते हैं। चलिए, आदर्श विद्यार्थी कहानी के उद्देश्य को स्पष्ट करें, यानी इस कहानी को लेखक ने क्यों लिखा है आपको वह बतलाना है। इस कहानी का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो देखिए, आदर्श विद्यार्थी कहानी के द्वारा लेखक यह संदेश देना चाहता है कि जीवन में शिक्षा और ज्ञान का अमूल्य महत्व है, इसका कोई मूल्य नहीं है, ये बहुत ही अमूल्य है। यह ज्ञान और शिक्षा दृढ़ इच्छा शक्ति मेहनत के दम पर ही प्राप्त हो सकती है। यदि आपको ज्ञान और शिक्षा प्राप्त करनी है तो अपने भीतर दृढ़ इच्छा शक्ति और साथ ही मेहनत करने के भाव को पैदा करना होगा। आदर्श विद्यार्थी के चरित्र के द्वारा लेखक यह नहीं नहीं स्पष्ट किया कि विद्यार्थी को जीवन के विकट परिस्थितियों से घबर, यह स्पष्ट किया, ठीक है, यहाँ पर ये थोड़ा सा आदर्श विद्यार्थी के चरित्र के द्वारा लेखक ने स्पष्ट किया है कि विद्यार्थियों को जीवन के विकट परिस्थितियों से घबराना नहीं चाहिए और ना ही शिक्षा को बीच में छोड़ना चाहिए। ये बात लेखक ने बतलाया है आदर्श विद्यार्थी के चरित्र के माध्यम से। और साथ ही साथ क्या करना चाहिए, बल्कि अध्ययन को सतत जारी रखने से सफलता अवश्य मिलती है। यदि आप अपने जीवन में आने वाली विकट परिस्थितियों से घबराए नहीं और अपनी शिक्षा को बीच में ना छोड़े, सतत प्रयत्न करते रहे, अभ्यास करते रहे, तो आपको एक दिन सफलता अवश्य मिलेगी, जैसे आदर्श विद्यार्थी को मिलती है। आज जिस तरह, अब यहाँ पर लेखक उद्देश्य बता रहे हैं कि आज जिस तरह जल्दी नौकरी पाने के उद्देश्य से ही शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, पर अधिकांश को नौकरी ना मिल पाने पर वह निराश होकर जीवन को व्यर्थ समझ लेते हैं। वहीं आदर्श विद्यार्थी का चरित्र एक उत्तम उदाहरण है जो अपनी वास्तविक मंजिल को प्राप्त करता है। शिक्षा का उद्देश्य होता है व्यक्ति के अंदर विवेक, दृढ़ता, इच्छा शक्ति को बनाए रखना। आजकल के समय में विद्यार्थी मुख्य रूप से नौकरी पाने के उद्देश्य से ही शिक्षा को ग्रहण कर रहे हैं। ऐसे में जब सभी लोगों को नौकरी नहीं मिलती है तो उनके भीतर एक निराशा घर कर जाती है। लेकिन वहीं पर आदर्श विद्यार्थी के चरित्र में हमें अध्ययनशीलता, परिश्रम का भाव, दृढ़ इच्छा शक्ति, विवेक, धैर्य, यह सभी चीजें दिखलाई पड़ती हैं, जो कि शिक्षा का मूल उद्देश्य है और उसके माध्यम से ही वह अपने जो वास्तविक लक्ष्य है उसे प्राप्त कर पाता है। तो ये इस कहानी का मुख्य उद्देश्य है कि विद्यार्थियों को अपने जीवन में किसी भी विकट परिस्थिति से घबराना नहीं चाहिए।
आइए अब इस पाठ से संबंधित जो हमारे व्याख्यामूलक प्रश्न है उसे देखते हैं। इसमें देखिए बच्चों, एक पंक्ति दे दी गई है, मैंने सोचा यह बड़ा विचित्र आदमी है। ये एक पंक्ति है, लाइन है, इसके आधार पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न देखिए, किसने किसके विषय में सोचा? उत्तर, लेखक ने नवयुवक के विषय में सोचा। तो ये पंक्ति है, इस पंक्ति के आधार पर ये प्रश्न है। दूसरा प्रश्न, वक्ता को सांकेतिक व्यक्ति विचित्र क्यों प्रतीत हुआ? वक्ता किसे कहते हैं? वक्ता हम कहते हैं जो बात को बोल रहा है। जैसे इस वक्त मैं बोल रही हूँ तो मैं क्या हूँ? वक्ता हूँ। आप सुन रहे हैं, मेरी बात को आप लोग सुन रहे हैं, तो आप लोग हैं श्रोता। श्रोता यानी सुनने वाला, ठीक है। तो वक्ता को जो सांकेतिक व्यक्ति है वह बहुत ही विचित्र, यानी जो नवयुवक है उसे विचित्र क्यों लगा, ठीक है। उत्तर देखिए, नवयुवक ने तीन खिलौने वक्ता के बच्चों को मुफ्त में दे दिया, यानी जो नवयुवक है वह लेखक के बच्चों को तीन खिलौने मुफ्त में दे देता है। और इसका वास्तविक कारण, मतलब इसका क्या कारण है, ना समझ पाने के कारण वक्ता को वह विचित्र प्रतीत हुआ, यानी कि बहुत ही अजीब लगा, ठीक है। लेखक को नवयुवक अलग लगता है कि ऐसा उसने क्यों किया। आइए अब देखिए, यहाँ पर दूसरी पंक्ति दी गई है। दूसरी पंक्ति है ख नंबर, इसलिए मुझे चिंता हुई। ये पंक्ति देखिए, डबल इन्वर्टेड कॉमा के भीतर है ये पंक्ति, और इसके आधार पर पहला प्रश्न देखिए, पाठ और लेखक का नाम लिखिए। तो देखिए उत्तर, पाठ का नाम आदर्श विद्यार्थी एवं लेखक का नाम विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक है, ठीक। इसी पंक्ति के आधार पर दूसरा प्रश्न, वक्ता को किस लिए चिंता हुई? तो देखिए यहाँ पर वक्ता कौन है? नवयुवक है, ठीक है, याद रखिएगा यहाँ पर नवयुवक जो है वो वक्ता है, ठीक है। तो ये पंक्ति नवयुवक बोल रहा है, इसलिए देखिए कहा गया है यहाँ पर कि वक्ता को किस लिए चिंता हुई। उत्तर, पिता की असमय मृत्यु के कारण वक्ता की यानी कि नवयुवक की आर्थिक स्थिति खराब हो गई, पैसा रुपए की दृष्टि से वो कमजोर हो गया। पढ़ाई बीच में रुकने का डर सताने लगा। उसने फीस माफ करा ली, लेकिन बिना खाना पीना के पढ़ाई संभव नहीं था, अतः खाने पीने के जुगाड़ की चिंता में वह डूबने लगा, इसलिए उसे क्या हुई, चिंता सताने लगी। आइए ग नंबर देखते हैं हम।
ग नंबर पंक्ति, भाई ईमानदारी से पैसा कमाने में कुछ शर्म नहीं। ठीक है, यह किसने किससे कहा? उत्तर देखिए, यह बात नवयुवक ने कॉलेज में अपने कुछ साथियों से कही, क्योंकि जब वह खिलौने बेचता है तो उसके साथ पढ़ने वाले कुछ लड़के जो है वो उसका मजाक उड़ाते हैं, तो इस पर वह कहता है कि ईमानदारी से पैसा कमाने में कुछ भी शर्म की बात नहीं है। ठीक है, और इसी पंक्ति पे आधारित देखिए दूसरा प्रश्न, इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। उत्तर देखिए, पिता की असमय मृत्यु के बाद अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए नवयुवक ने खिलौने बेचने का काम आरंभ किया, जिसे देखकर उसके कुछ सहपाठियों ने यानी साथ में पढ़ने वाले विद्यार्थियों ने प्रश्न कर दिया। इस पर उसने सबके सामने स्पष्ट किया कि वह अपनी ईमानदारी और मेहनत से पैसे कमा रहा है, वह कोई गलत काम नहीं कर रहा, अतः उसे किसी बात का शर्म या भय नहीं है। तो उसने साफ कहा कि ईमानदारी से पैसा कमाने में कोई शर्म की बात नहीं है, मैं तो अपनी मेहनत से पैसा कमा रहा हूँ। तो ये बात बिल्कुल सही है। ठीक है, आइए अब इस पाठ से संबंधित हम भाषा बोध यानी कि व्याकरण संबंधी प्रश्नों को देखते हैं। तो देखिए इसमें सबसे पहले है कि निम्नलिखित शब्दों से उपसर्ग और मूल शब्द पृथक करें। पृथक करें यानी अलग कीजिए। तो बच्चों यदि आपने उपसर्ग नहीं पढ़ा है तो उसे अवश्य पढ़ ले, या फिर जब मैं व्याकरण की वीडियो स्टार्ट करूंगी तो वहां पर हम लोग उपसर्ग, प्रत्यय, विशेषण, क्रिया विशेषण सभी व्याकरण के भाग को करते हुए चलेंगे। अभी यहाँ पर केवल इस पाठ में आए हुए जो शब्द हैं उसमें उपसर्ग कहाँ है, मूल शब्द कहाँ है, वह हम कर दे रहे हैं। ठीक है, उसे हम करेंगे। तो देखिए जो शब्द है वो क्या है, असाधारण। असाधारण में अ जो है वो उपसर्ग है और साधारण जो है वो मूल शब्द है। ठीक, इसी तरीके से दूसरा शब्द है विवश। विवश में वी उपसर्ग और वश मूल शब्द। सदुपयोग में शद जो है वो उपसर्ग और उपयोग जो है वो हमारा मूल शब्द है। इसी तरीके से सुअवसर में सु उपसर्ग और अवसर जो है वो मूल शब्द। ठीक इसी तरीके से अनपढ़ में भी आप देख सकते हैं, अन जो है वो हमारा उपसर्ग है और पढ़ जो है वो हमारा मूल शब्द है। जब ये दोनों शब्द मिल गए तो बन गया हमारा अनपढ़। ठीक, उपसर्ग की तरह ही एक दूसरा जो होता है वो होता है प्रत्यय। तो इस दूसरे वाले प्रश्न में प्रत्यय पृथक करने के लिए कहा गया है। आपने अपनी पिछली कक्षा में अवश्य पढ़ा होगा उपसर्ग प्रत्यय के बारे में। यदि नहीं पढ़ा है तो जब मैं पढ़ाऊँगी तो आप वहाँ से भी देख सकते ठीक है? तो इसमें देखिए पहला शब्द है आवश्यकता। आवश्यकता में ता जो है, देखिए उपसर्ग जो होता है ना वो आगे लगता है और प्रत्यय जो है वो पीछे लगता है। जैसे यहाँ पे देखिए आवश्यक है और उसमें ता जो है वो हमारा प्रत्यय है, ठीक है? इसी तरीके से जीवित में जीव जो है वो मूल शब्द है, इसमें इत प्रत्यय जुड़ा है तो क्या बन गया है? जीवित, ठीक है? इसी तरीके से कठिनाई कठिनाई शब्द में कठिन हमारा मूल शब्द है और आई प्रत्यय है। पीछे जुड़ने से, कठिन के पीछे आई प्रत्यय जुड़ने से कठिनाई शब्द बना है। व्यापारिक में व्यापार मूल शब्द एक प्रत्यय, उत्सुकता में उत्सुक हमारा मूल शब्द है और ता जो है हमारा वो प्रत्यय है। दोनों जब आपस में जुड़ गए, किस तरह जुड़ते हैं? प्रत्यय जो होता है वो हमेशा पीछे लगता है, मूल शब्द के पीछे लगता है। हमारा मूल शब्द है, एक मिनट, हमारा मूल शब्द है उत्सुक और इसमें ता प्रत्यय जुड़ गया तो क्या बन गया? उत्सुकता। ठीक है, तो ये हम लोगों ने कर लिया उपसर्ग प्रत्यय। अब इस पाठ के कुछ विलोम शब्द। तो देखिए विलोम शब्द तो बहुत ही सरल हैं, आप स्वयं भी कर सकते हैं, फिर भी यहाँ पर मैंने बता दिया है। अधीर का धीर, अशिक्षित का शिक्षित, नित्य, नित्य यानी जो हमेशा रहता है, और इसका विलोम शब्द है अनित्य, जीवित का मृत्यु। ठीक है, तो ये बहुत ही सरल है। इसके अलावा चौथा जो है कि निम्नलिखित जो शब्द है उसका शब्दों का प्रयोग वाक्यों में कीजिए, यानी कि वाक्य बनाइए। कुछ शब्द हैं जैसे धंधा, व्यवसाय, विचित्र, धनोपार्जन, निरुत्तर। तो धंधा यानी काम जिसे हम कहते हैं, व्यवसाय यानी बिजनेस, विचित्र यानी जो अलग तरीके का हो, धनोपार्जन यानी धन का उपार्जन यानी कि पैसे कमाना, ठीक है, और निरुत्तर यानी कि बिना उत्तर के। मान लीजिए शिक्षक ने कोई प्रश्न आपसे पूछा, आपके पास उसका कोई जवाब नहीं है, तो आप क्या हो गए? निरुत्तर हो गए। आप इन शब्दों की का वाक्य प्रयोग स्वयं भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप स्वयं भी अपनी इच्छा से कोई भी वाक्य प्रयोग जो कि सही ढंग का हो, जिसका कोई अर्थ निकलता हो, बना सकते हैं। परंतु यहाँ पर मैंने आपकी सुविधा के लिए दे दिया है, आप चाहे तो इसे भी लिख सकते हैं और चाहे तो अपनी इच्छा से अपने अनुसार भी बना सकते हैं। तो धंधा का देखिए, अत्याधिक कर के कारण स्वर्ण व्यवसायियों का धंधा चौपट हो गया, यानी अत्याधिक टैक्स के कारण उनका जो बिजनेस है वो चौपट हो गया। दूसरा जो है वो है व्यवसाय।
व्यवसाय में ईमानदारी का होना आवश्यक है। तीसरा शब्द विचित्र, रोहन विचित्र स्वभाव का लड़का है। चौथा शब्द धनोपार्जन, उस बूढ़े का खोमचा ही उसके धनोपार्जन का एकमात्र साधन है। खोमचा समझते हैं ना, एक लकड़ी का ऐसा बर्तन, ठीक है, लकड़ी का जो बर्तन मतलब पात्र होता है उसे हम खोमचा कहते हैं, जिसमें हम कुछ सामान वामान रखते हैं, ठीक है, तो उसे खोमचा कहा जाता है। लोग क्या करते हैं, खोमचे में सामान रखकर एक जगह से दूसरे जगह ले जाते हैं, तो उससे क्या होता है, उन्हें धन की कमाई होती है। और तीसरा शब्द है निरुत्तर, मेरी व्याख्या सुनकर नेताजी निरुत्तर हो गए। तो ये यहाँ पर कुछ वाक्य प्रयोग दिए गए हैं, आप चाहे तो अपने अनुसार भी कह सक, कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, आप इसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर यह जो पाठ है हमारा आदर्श विद्यार्थी, वह समाप्त हो रहा है। इस पाठ से संबंधित जो सारांश है वो हमने पहली वाली वीडियो में की है, जिसका लिंक मैं इस वीडियो में दे दूंगी, ठीक है। और यह इसका दूसरा भाग है जिसमें हम लोगों ने इसका बोधमूलक और व्याख्या एवं भाषा बोध यानी कि व्याकरण किया है। पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने पाठ सारांश, लघुत्तरीय प्रश्न एवं बहुविकल्पी प्रश्न को किया है, तो आप उसे भी अवश्य देख लें। और यदि यह वीडियो आपको उपयोगी लगी हो और ऐसे ही इस पाठ, इस विषय से संबंधित, हिंदी विषय से संबंधित और भी वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना एवं वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।